अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK study material में। Cluster University Srinagar की तरफ से Admission Notification No 2 आ चुकी है, जिसमें इंटीग्रेटेड प्रोग्राम जो फाइव ईयर के होते हैं उसके बारे में बताया गया है। प्रोग्राम कौन कौन से हैं, किस प्रोग्राम के लिए कौन सी कॉलेज मिलेगी, एलिजिबल कौन स्टूडेंट्स हैं और इनटेक कैपेसिटी क्या है, एंट्रेंस होगा या ट्वेल्थ मेरिट रहेगा, ये सब जानने के लिए आपने ये वीडियो एंड तक देखना है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें आपने सीखनी है जिनके मुझे डाउट थे। मैंने क्लस्टर यूनिवर्सिटी में गुलजार साहब से ये सब कुछ कंफर्म किया है, उन्होंने मुझे डिटेल में समझाया। Thank you to गुलजार साहब जिन्होंने मुझे सब कुछ डिटेल में समझाया ताकि मैं आपको अच्छे से तरीके से समझा सकूँ, एक्सप्लेन कर सकूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, इसको सब्सक्राइब करके रखें ताकि हर इंपॉर्टेंट अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहे। नोटिफिकेशन ऑन रखें, आपके रिलेटेड कोई भी वीडियो होगा इसलिए आप तक पहुंच पाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं admission notification number second cluster university Srinagar की तरफ से 2022 सेशन के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन में मेंशन है five year bachelor masters integrated PG programme. Actual में ये क्या मास्टर्स डिग्री क्यों कहा जाता है? जैसा कि आप अगर ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन करोगे, थ्री ईयर में आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगी। थ्री ईयर के बाद आपको यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट पीजी या मास्टर्स के लिए आपने क्या करना है, किसी यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस एग्जाम देना है, वहाँ पर आपको सिलेक्शन होगी, फिर आपने पीजी करनी है टू ईयर में, थ्री ईयर की ग्रेजुएशन, उसके बाद पीजी के लिए एंट्रेंस, उसके बाद टू ईयर पीजी को लगेंगे, फिर आपकी जाकर पीजी पोस्ट ग्रेजुएट या हम इसको मास्टर्स बोलते हैं, ये आपकी कंप्लीट होगी। मगर यहाँ पर क्या है, आपको ट्वेल्थ में ही, यहाँ पर ट्वेल्थ जैसे आपका पास होता है, ट्वेल्थ पास के बाद ही आपको फाइव ईयर के लिए बैचलर या मास्टर्स इंटीग्रेटेड प्रोग्राम आपको लिया जाता है। जो स्टूडेंट्स यहाँ पर सिलेक्ट होता है जिस सब्जेक्ट में, मैं पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा। तो जैसे स्टूडेंट कोई सिलेक्ट होता है इंटीग्रेटेड में, तो जैसे किसी को बायोकेमिस्ट्री सब्जेक्ट है, इसमें उसकी सिलेक्शन होगी तो उसको एसपी कॉलेज मिलेगी। अब इसके लिए Eligibility क्या है वो मैं पूरे सब्जेक्ट्स का डिटेल में बताऊंगा। पहले मैं आपको समझाता हूँ ये डिग्री, ये जो बैचलर प्रोग्राम है वो है क्या। तो जैसे ही आपका बायोकेमिस्ट्री में होगी सिलेक्शन, तो यहाँ पर आपको क्या होगा, फाइव ईयर तक आपने यहाँ पर कंप्लीट करना है। फाइव ईयर में आपको इंटीग्रेटेड जो आपकी मास्टर डिग्री बन जाए, जैसे इंटीग्रेटेड कंप्लीट हुआ इसका मतलब है आपकी पीजी होगी, आपकी मास्टर डिग्री कंप्लीट होगी। अब यहाँ पर ये आपको बेनिफिट है। मगर यहाँ पर एक चीज़ और बेनिफिट है, जो स्टूडेंट्स जैसे ही थ्री ईयर उनके कंप्लीट हो जाते हैं, समझो सिक्स सेमेस्टर कंप्लीट हो जाते हैं, तब वो इसको एग्जिट कर सकते हैं। जो स्टूडेंट्स थ्री ईयर में इसको एग्जिट करेगा तो उसको क्या होगा, यहाँ पर ग्रेजुएशन समझो ग्रेजुएशन मिलेगी, यहाँ पर डिग्री मिलेगी, थ्री ईयर की जो ग्रेजुएशन होती है ना वो मिलेगी। जो स्टूडेंट्स थ्री ईयर कंप्लीट करके सिक्स सेमेस्टर कंप्लीट करके अगर एग्जिट करेगा उसको यहाँ पर बैचलर डिग्री भी मिलेगी। मगर जो स्टूडेंट्स कंटिन्यू रखेगा फाइव ईयर उसको यहाँ पर मास्टर डिग्री जो पीजी यहाँ पर कहलाता है, तो इंटीग्रेटेड पूरा हो जाएगा। इसलिए इसको इंटीग्रेटेड बोलते हैं क्योंकि इसमें बैचलर भी होता है मास्टर भी होता है, तो फुल उसको मास्टर मिलता है। तो ये फाइव ईयर इसलिए होता है। तो ये बहुत मतलब बेनिफिट है स्टूडेंट्स के लिए जो अपने अकेडमिक कंटिन्यू रखना चाहते हैं, तो वो इंटीग्रेटेड करें, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। बाकी चीज़ें जैसे हमने यहाँ पर आपको बताई थी जो Admission Notification No 1 थी, जैसा कि यहाँ पर कोई स्टूडेंट एग्जिट करता है किसी time first second sem exit करता है तो उसको सर्टिफिकेट मिलता है, फोर्थ सेम में करता है तो डिप्लोमा मिलता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं, इसमें सिर्फ और एक ही एग्जिट है जो आपको थ्री ईयर के बाद एग्जिट है, जिसमें आपको सिंपल ग्रेजुएशन मिलती है, तो वो आपके लिए है, बाकी आपके लिए कुछ नहीं है। तो इसमें एक चीज़ मैं आपको और समझाना चाहता हूँ जो मुझे गुलजार साहब से ही कंफर्म हुआ है, जो उन्होंने मुझे यहाँ पर समझाया, जैसा कि जो पहली नोटिफिकेशन है उसमें जो स्टूडेंट्स अगर थ्री ईयर में छोड़ते हैं, जैसा कि थ्री ईयर का उन्होंने बोला थ्री ईयर में जो छोड़ता है, क्योंकि वहाँ पर आपको क्या सिस्टम है कि जिसका सेवन पॉइंट फाइव परसेंटेज है वो कंटिन्यू अपना लेके जाएगा एक ईयर और वो रिसर्च उसको होगा। जिनका यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव नहीं है, सेवेंटी फाइव परसेंट नहीं है, तो वो क्या करेंगे, उनका तो वेस्ट नहीं होगा। उनके लिए क्या है, तो यहाँ पर Cluster University की तरफ से भी आपको पीजी का एक एंट्रेंस होता है, तो वो पीजी एंट्रेंस देंगे, दो साल तक वो मतलब वहाँ पर एडमिट रहेंगे, तो उनका जैसे ही वो क्लियर होगा तो उनको पीजी हो जाएगी। तो जो स्टूडेंट्स जिनका सेवन पॉइंट फाइव परसेंट होगा तो वो क्या करेंगे, फोर्थ ईयर के लिए जाएंगे। जैसे ही यहाँ पर फोर्थ ईयर के लिए गए तो उनका क्या होगा, फोर्थ ईयर तो रिसर्च कंप्लीट हो गया, तो उनको फोर्थ ईयर में यहाँ पर रिसर्च होगी। अगर उनको मास्टर्स करना है, फोर्थ ईयर तो उनको हो गए, अब उनको क्या बेनिफिट है, उनको कैसे मास्टर्स मिलेगी। तो यही जैसे पीजी के लिए नोटिफिकेशन निकालेगी Cluster University, एक निकालेगी वन ईयर वालों के लिए, एक निकालेगी टू ईयर वालों के लिए। अब जिनका यहाँ पर रिसर्च कंप्लीट हुआ है, फोर ईयर कंप्लीट हुआ है, तो वो सिर्फ और सिर्फ एक साल और पढ़ेंगे और उनको यहाँ पर पीजी हो जाएगी। और जो स्टूडेंट्स थ्री ईयर का कंप्लीट किया है, उन्होंने रिसर्च आगे नहीं किया है, वो टू ईयर पीजी के लिए यहाँ पर जाएंगे और उनको टू ईयर पढ़ना है और उनको भी पीजी हो जाएगा। ये कुछ डाउट्स वगैरह थे वो मैंने आपके क्लियर किए, जो मैंने Cluster University से कंफर्म किए। अब हम बात करते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में, वो ये क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बायोकेमिस्ट्री, यहाँ पर जो स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाएंगे उनको एसपी कॉलेज मिलेगी। फॉर्म कौन स्टूडेंट भर सकते हैं, जिनका पास होगा टेन प्लस टू, किसमें सब्जेक्ट बायो, बायोकेमिस्ट्री, केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट होना चाहिए और एटलीस्ट 45% मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ में। अगर किसी को रिजर्व कैटेगरी 40% होने चाहिए। इनटेक कैपेसिटी सबकी 30 है और 10 जो है वो सेल्फ फाइनेंस है। मतलब जब आपका यहाँ पर जो स्टूडेंट्स फिल करेंगे, जो सेल्फ फाइनेंस है वो भी यहाँ पर फॉर्म फिल करें, ऐसा ना हो कि वो हमको सेल्फ फाइनेंस मिल जाएगी, सेल्फ फाइनेंस के लिए भी आपको Eligibility लगेगी। जो टॉप टेन स्टूडेंट्स होंगे जब एडमिशन इसकी कंप्लीट हो जाएगी थर्टी की, तो उनको यहाँ पर सेल्फ फाइनेंस के लिए दिया जाएगा। तो यहाँ पर सीट जो है वो सबकी सेम है, thirty plus ten self finance. बाकी आप देख सकते हैं बॉटनी के लिए एसपी कॉलेज में वही है, टेन प्लस टू में आपको बायो एक सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स, और यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी के लिए फोर्टी परसेंट। ऐसा ही केमिस्ट्री के लिए भी यहाँ पर है। केमिस्ट्री के लिए आप देख सकते हैं केमिस्ट्री आपके एक सब्जेक्ट होना चाहिए और यहाँ पर आप इसमें भी देख सकते हैं आपको एसपी कॉलेज मिलेगी और 45% मार्क्स आपको ट्वेल्थ में, रिजर्व कैटेगरी वालों को 40%। यहाँ पर परसेंटेज सबके लिए सेम है। यहाँ पर जिनका रिजर्व कैटेगरी है 40% और जिनका ओपन मेरिट वगैरह है उनको 45%, ताकि मैं हर बात यहाँ पर ये दोबारा ना बोलूँ। और सीट सबकी यहाँ पर यही है सेम जैसा मैंने आपको बोला। तो एनवायरनमेंट साइंस के लिए आपका टेन प्लस टू वही जो मैंने आपको परसेंटेज बोली वो होना चाहिए। इन मेडिकल स्ट्रीम या फिर अर्थ साइंस आपका होना चाहिए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं टेन प्लस टू कम से कम मैथ होना चाहिए। IT में जाने वाले स्टूडेंट्स के लिए मैथ एक सब्जेक्ट होना चाहिए। फिजिक्स में जाने के लिए फिजिक्स या मैथ होना चाहिए एक सब्जेक्ट। और जो स्टूडेंट्स यहाँ पर जोलॉजी में जाएंगे उनका बायो होना चाहिए ट्वेल्थ में। इकोनॉमिक्स में जाने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनका कोई भी स्ट्रीम हो चलेगा। इंग्लिश में जाने के लिए कोई भी स्ट्रीम हो चलेगा। ज्योग्राफी में जाने के लिए सिर्फ जो साइंस स्टूडेंट्स हैं वो जा सकते हैं, मतलब विद और विदाउट ज्योग्राफी, अगर ज्योग्राफी नहीं तब भी आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स वही जाएंगे जिनका ज्योग्राफी कम से कम ट्वेल्थ में हो, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में आपको वही परसेंटेज और कोई स्ट्रीम भी हो चलेगी। और जो स्टूडेंट्स कॉमर्स में हैं कॉमर्स के लिए भी यहाँ पर कोई स्ट्रीम है चलेगी। हिस्ट्री के लिए भी आपको कोई स्ट्रीम है चलेगी। पोल साइंस के लिए कोई स्ट्रीम है चलेगी। और नेक्स्ट आप देख सकते हैं कंप्यूटर एप्लीकेशन। कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए आपका कम से कम मैथ कंपलसरी होना चाहिए, ये यहाँ पर रूल है ए आई सी टी ई का। मैथ आपको ट्वेल्थ में कंपलसरी होना चाहिए, तब आप बी सी ए कर सकते हैं। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में आपका यहाँ पर कोई स्ट्रीम है चलेगी। तो सब में जो इंटेक कैपेसिटी है सेम है। बात रही इस साल जो आपकी सिलेक्शन है वो आपके ट्वेल्थ मार्क्स के हिसाब से होगी, ट्वेल्थ मिनट लगेगा। ये इसलिए क्योंकि इस साल टाइम नहीं है, वरना जो फ्यूचर में ये जो यहाँ पर प्रोग्राम है वो भी इसको इंक्रीज़ करेंगे और जो आपका होगा एग्जाम वगैरह एंट्रेंस वगैरह उसी हिसाब से होगा, मगर इस साल ताकि टाइम वेस्ट ना हो इसलिए इन्होंने ट्वेल्थ मेरिट रखा है। बाकी एक चीज़ और यहाँ पर मेंशन है जो मैंने आपको ऑलरेडी बताई, एग्जिट यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ थ्री ईयर का है, थर्ड ईयर में जो आपको बैचलर डिग्री मिल जाएगी। बाकी आपके लिए जैसी लिंक ओपन हो जाएगी, कल तक लिंक ओपन हो जाएगी, मैं आपको डेमो वीडियो में समझा दूंगा कि कैसे आपने फॉर्म फिल करना है, क्या कुछ करना है, तो आपने थोड़ा वेट करना है कल तक। बाकी जो चीज़ें आपको समझनी थी, इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, वो आपने यहाँ पर देख ली। फॉर्म आप कब से कब तक भर सकते हैं, फोर्थ मतलब आप कल समझो, कल से लेकर ट्वेल्थ तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। लिंक आपके लिए कल ओपन हो जाएगी, तो आप कल से अपना फॉर्म भरना। डेमो वीडियो आपके लिए आ जाएगा कि कैसे फिल करना है। तो इस वीडियो को बाकी फ्रेंड्स तक भी शेयर करो ताकि उनके सभी डाउट्स क्लियर हो सकें और इस वीडियो को अच्छे तरीके से समझ सकें। पहले नोटिफिकेशन को समझना होता है, उसके बाद फॉर्म भरना होता है। तो ये नोटिफिकेशन आपकी यही वीडियो है, इस वीडियो को समझो और उसके बाद अपना फॉर्म फिल करो। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।